नमस्कार दोस्तों, अल्पसंख्यक मामलों के केंद्रीय मंत्री Mukhtar Abbas Naqvi की तरफ से एक बयान आया है। बयान यह है कि भारत मुसलमानों के लिए जन्नत है और जो लोग इस माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं वो भारतीय मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। उन्होंने आगे यह भी कहा है कि सेकुलरिज्म और सद्भावना कोई पॉलिटिकल फैशन नहीं है, बल्कि भारत और भारतीयों के लिए परफेक्ट फैशन है। थोड़ी जुमलेबाजी करने की उनकी आदत है, इसलिए उसमें तुकबंदी करते हैं वो हर बयान में, तो इसमें भी थोड़ी तुकबंदी है, लेकिन मूल बात पर रहते हैं। जो उन्होंने कहा है मुसलमानों के लिए जन्नत है और जो लोग इस माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं वो भारतीय मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। पहले तो इस बयान का स्वागत किया जाना चाहिए। चलिए, आपने ये कहा तो सही, लेकिन अब इस बयान के कहने की वजह और ऐसा कहना क्यों पड़ा, जरा इसकी तस्दीक करेंगे और तफसील से आपको बताएंगे कि उन्होंने क्या कहा और जो लोग आरोप लगा रहे हैं कि भारत में Muslim की स्थिति Tablighi Jamaat के बहाने कहीं असुरक्षित है, वो कौन लोग हैं। तो ये बयान उन्होंने इसलिए दिया क्योंकि जो एक संगठन है organisation of Islamic cooperation, OIC बोलते हैं, संतावन इसमें Muslim देश इसके संगठन है। ओआईसी ने एक बयान दिया था अभी, जिसमें उसने कहा था कि भारत में islamophobia बढ़ रहा है और भारत सरकार अल्पसंख्यकों की रक्षा के लिए कदम उठाए और ह्यूमन राइट के सम्मान की भी बात की। ये सब बातें कही थी ओआईसी ने। और कही क्यों थी? वो कही तब जब Tejashwi Surya का एक पांच साल पुराना ट्वीट सार्वजनिक हुआ, Arab देशों से उस पर तल्ख प्रतिक्रिया आई। वो ट्वीट क्या था आपको पता होगा, जो तारिक फतेह के बयान को केंद्रित करके उन्होंने पांच साल पहले ट्वीट किया था। हालांकि बाद में जब हंगामा मचा, शोर हुआ, आलोचना, लानत मलामत हुई तो उन्होंने डिलीट किया। बट वो Arab महिलाओं के लिए बहुत बेहुदा ट्वीट था, जो Arab देशों से जिस पर तीखी प्रतिक्रिया हुई। एक बात। दूसरी बात कि बीते 25-30 दिनों से Arab देशों में, खासतौर से UAE में, शारजा, अबू धाबी और Dubai में रहने वाले बहुत से भारतीय जो वहां बड़ी-बड़ी कंपनियों में ऊंचे ओहदों पर या तो काम कर रहे हैं या अपनी कंपनियां चला रहे हैं या अलग-अलग डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे लोगों ने social media पोस्ट के जरिए, व्हाट्सएप, twitter, फेसबुक के जरिए islam के खिलाफ, Muslim के खिलाफ, Tablighi Jamaat के बहाने muslims को जो भी, अगर वो Tablighi Jamaat के लोग हैं, वो सरेंडर नहीं कर रहे हैं या पकड़े नहीं जा रहे हैं, उनको गोली मार दो, ऐसे तमाम तरह के ट्वीट्स लिखे गए।
और उस ट्वीट या social media पोस्ट के बाद वहाँ बहुत हंगामा मचा। और हंगामा इस कदर मचा कि रॉयल फैमिली से जुड़े हुए लोग, वहाँ के पत्रकार, बुद्धिजीवी, तमाम लोगों ने इस पर ऐतराज किया और छह सात दिन तक इस पर शोर मचता रहा। और उसके बाद वो बात यहाँ तक पहुँची कि जो ये संगठन है ओआईसी, उसने विरोध किया, विरोध दर्ज किया। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी का बयान आया कि जो कोरोना है, कास्ट, रिलीजन, सरहद, नस्ल, ये सब धर्म, ये सब देखे बगैर किसी को अपनी चपेट में लेता है, इसलिए हम सब लोगों को भाईचारे के साथ इसका मुकाबला करना चाहिए। उसके बाद जो हमारे एम्बेसडर हैं वहाँ Pavan Kapoor UAE में, उन्होंने भी बयान दिया, अपने नागरिकों को कहा, भारतीयों को, कि आप UAE के कानून का पालन करिए और किसी भी ढंग से सेकुलर फैब्रिक की सुरक्षा होनी चाहिए। अब सवाल हम फ्लैशबैक में जाते हैं कि हुआ क्यों। थोड़ा वीडियो कल मैंने दिखाया और बनाया था, लेकिन फिर भी आज Mukhtar Abbas Naqvi ये कहते हैं, तो मेरा सवाल केंद्र सरकार से है और प्रधानमंत्री मोदी से भी है कि वो कह रहे हैं कि भारत मुसलमानों के लिए जन्नत है और जो लोग इस माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं वो भारतीयों के दोस्त नहीं हो सकते। तो वो कौन लोग हैं और ये यहाँ तक नौबत क्यों आई? तो कुछ लोगों के बारे में आपको बताता हूँ जो लोग Dubai में ही रहते हैं, UAE में रहते हैं। अभी आपको स्क्रीन पर कुछ तस्वीरें भी दिखेगी, वो अलग अलग लोग हैं, वहीं से शुरू हुई बात। इसलिए समझना पड़ेगा कि हमारे यहाँ के लोग भारतीय वहाँ रहकर जब ऐसे विषवमन करते हैं, ऐसी जहरीली बातें करते हैं, उसका असर दो मुल्कों के रिश्तों पर कितना बुरा पड़ता है और कैसे भारत सरकार को डिफेंसिव होना पड़ता है, कैसे प्रधानमंत्री मोदी को डिफेंसिव होना पड़ता है, ये कुछ लोगों की नफरतों की वजह से या उनकी मुहिम की वजह से या एक धर्म विशेष को टारगेट करने की वजह से। एक लेडी है वहाँ, और इन सबसे सरकार अगर अगर वो कह रही है कि ये दुश्मन है तो सरकार तस्दीक करे उन दुश्मनों की। हम उन दुश्मनों की लिस्ट बता दे रहे हैं और वो दुश्मन Muslim नहीं है, वो हिंदू ही है और वो सब भक्त हैं, सरकार भक्त हैं, मोदी भक्त हैं, कुछ कट्टर भक्त हैं। इसलिए अगर आप ये कहते हैं तो सिर्फ कह के नहीं बचिए मुख्तार साहब, आप फिर कार्रवाई करिए, आप आप तस्दीक करके और उसके बाद आप बताइए कि ये सब लोग हैं। लेकिन वो आप करेंगे नहीं, आपने एक बयान दिया निकल गए, लेकिन हम आपको बता दें। तो ये एक लेडी है Preeti Giri, तस्वीर आपको दिखेगी प्रधानमंत्री मोदी के साथ, उनका जो डीपी लगा हुआ है प्रधानमंत्री मोदी के साथ। उनके हस्बैंड भी हैं अभिमन्यु गिरी, उनकी भी प्रधानमंत्री मोदी के साथ डीपी लगी हुई है। बड़ा दिलचस्प है, मुझे जब मैं रिसर्च कर रहा था रात में इन सब के बारे में, क्योंकि एक वीडियो कल मैंने पोस्ट किया, थोड़ी दिलचस्पी ज्यादा हुई तो पांच छह घंटे रात भर समझिए सुबह चार बजे तक मैं यही सब खोजता रहा और क्या हो रहा है, क्यों नाराज है। तो पता चला अभि, अभि, अभिमन्यु गिरी जी मुझे भी twitter पर फॉलो करते हैं। अब पता नहीं कभी उन्होंने कुछ लिखा होगा, मुझे आइडिया नहीं, लेकिन उसी तरह के कट्टरपंथी पोस्ट को रिट्वीट करते हैं और मुझे फॉलो करते हैं। मतलब Dubai में बैठा कोई शख्स भी मुझ पर नजर रख रहा है। वो उस शख्स की तस्वीर में मोदी जी हैं और उसके बाद उनकी पत्नी वहाँ जिस तरह से जिस भाषा का इस्तेमाल वो मुसलमानों के खिलाफ किया, उसकी उसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा। Preeti Giri पर आते हैं। प्रीति Preeti Giri ने लिखा था मरकज के लिए कि निजामुद्दीन मरकज में जो हो रहा है उसे देखकर शर्म आती है। इन लोगों का मकसद क्या है? क्या ये पूरे देश में बायो जिहाद फैलाना चाहते हैं? अगर ये सरेंडर नहीं करते हैं तो देश को बचाने के लिए इन सबका एनकाउंटर ही एकमात्र उपाय है। और उसके बाद उन्होंने एक भीड़ की तस्वीर लगाई। अब समझिए, जो महिला वहां एक कंपनी में, उस कंपनी का नाम है his excellency Suhail Mohammed Al Zarooni marketing management LLC Dubai, उसमें वे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं Preeti Giri. अब हैं कि नहीं मुझे पता नहीं, उसके बाद क्या डेवलपमेंट हुआ, क्योंकि उनके खिलाफ बहुत माहौल बन गया Dubai और UAE में। उन्होंने वहां से लिखा कि इनका इनकाउंटर कर देना चाहिए। Tablighi Jamaat के लोगों ने जो गुनाह किया उनकी जो सजा देनी हो अलग बात है, लेकिन एनकाउंटर की बात कहना इसका क्या मतलब हो सकता है उसी मुल्क में जहां आप ब्रेड एंड बटर जिस मुल्क से अर्न कर रहे हैं, यही उनको बताया भी गया वहां। और ऐसे ही प्रीति ने कई ट्वीट किए लगातार। उन्होंने आमिर खान के खिलाफ ट्वीट किए, उन्होंने तीन चार पांच ट्वीट किए, वो सब ट्वीट आपको मैं दिखा रहा हूं और ये मैंने कल के वीडियो में भी बताया था। लेकिन उनके इस ट्वीट का नतीजा ये हुआ, उस ट्वीट का नतीजा ये हुआ कि वहां बहुत सारे लोगों की नाराजगी हुई और उनका ट्वीट सर्कुलेट होने लगा। तो वहां एक लेडी है नूरा अल गुरैर, ये आ, कोई बिग शॉट है वहां UAE की। बहुत तफसील से मैं पता करने की कोशिश कर रहा था, थोड़ा कंफ्यूजन है इसलिए मैं इतने तक सीमित रखूंगा। उन्होंने जवाब देना शुरू किया twitter पर Preeti Giri को और जवाब मांगना शुरू किया। और उन्होंने Preeti Giri को लिखा, Preeti Giri की प्रधानमंत्री के साथ तस्वीर है, ये इस बात को गौर करिए। और Mukhtar Abbas Naqvi जी, ऐसे लोगों की नकेल कसी जानी चाहिए क्योंकि ये लोग भारत और Arab देशों के रिश्ते खराब कर रहे हैं। जहां प्रधानमंत्री मोदी जा रहे हैं मंदिर का शिलान्यास करने, जहां अबू धाबी में इतना विशाल मंदिर बन रहा है और उसके बाद उसी मुल्क में रहने वाले लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं। खैर, तो नूरा अल नूरा अल गुरैर ने लिखा प्रीति को, प्रीति के सारे ट्वीट को रिट्वीट करते हुए कि मुझे पता नहीं कि कितने हिंदू इस तरह से सोचते हैं। मुझे लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमने सद्भाव दिखाते हुए UAE में मंदिर बनाने की इजाजत देकर दे दी, उसे हमारी कमजोरी समझ लिया गया। इसके अलावा प्रीति को लिखा कि प्रीति आप अपने ट्वीट में Muslim के बाइकॉट का इशारा कर रही हैं। किसी ट्वीट में प्रीति ने मुसलमानों के सोशल और इकोनॉमिक बाइकॉट की भी बात की थी, बाइकॉट का इशारा कर रही हैं। इतनी नफरत आप कहां से लाती हैं? फिर उन्होंने उसकी कंपनी के मालिक को टैग किया, जो जिसका नाम मैंने आपको बताया, his excellency Suhail Mohammad Zarooni को, और कहा कि क्या ये आपके साथ काम कर रही हैं, पूछा उससे।
हम ऐसे लोगों को यहां रखना चाहते हैं क्या UAE में जो मुसलमानों से नफरत करे? ये उनको टैग किया। उसके बाद और भी कुछ चार पांच पोस्ट हैं उनके नूरा अल गुरैर के, क्योंकि प्रीति के ट्वीट तो आप देख रहे हैं जिसमें उन्होंने कहा कि प्रीति, आपके इस नफरत भरे तर्क के हिसाब से भारत में Muslim के खिलाफ जैसा प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है, सुन्नी एक तरह से आतंकी होते हैं। क्या आप जानते हैं कि जिस देश में आप रहती हैं उसके रूलर सुन्नी है? आप जानते हैं कि UAE के जो रूलर हैं शेख जायद फैमिली, वो सुन्नी है, ये उन्होंने कहा। फिर कहा, क्या आप जानते हैं कि Dubai पुलिस मुख्यालय में सुन्नी ऑफिसर्स हैं और मैं खुद सुन्नी हूं, ये लिखा उसने, नूरा ने। फिर लिखा कि उसको Dubai पुलिस को टैग करते हुए कि Dubai पुलिस को टैग करके लिखा कि Dubai पुलिस आपके ट्वीट को एग्जामिन करे, हम अपनी सरजमी पर किसी तरह के बहिष्कार और नफरत की इजाजत नहीं दे सकते। मेरी टाइमलाइन आपके नफरत वाले ट्वीट से भरी पड़ी है, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि आपने इन सब चीजों को सुन्नी मुसलमानों से कैसे जोड़ दिया। ये नाराजगी इस बात से ही है कि अगर Tablighi Jamaat के हजार, दो हजार, पांच हजार जो भी उसके दोषी हैं जिन्होंने लापरवाही की, मौलाना साद हैं और उनके आलोचक, माफ करें, उनके समर्थक हैं और जो लापरवाह लोग हैं, उन सबके खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन उसके बहाने पूरे देश में जो एक माहौल बनाया जा रहा है और वो माहौल मीडिया के जरिए, social media पर, और वो ट्रोलिंग वहां भी की जाने लगी है, उसी का जवाब उन्होंने दिया। और उसके बाद उन्होंने, जो लेडी हैं Preeti Giri, इन्होंने अपना twitter हैंडल डीएक्टिवेट कर दिया या डिलीट कर दिया, माफी मांग ली। माफी मांगकर कहा कि मेरा ये इरादा नहीं था और मैं इस मकसद से नूरा मैं किसी को ये नहीं कहना चाहती थी, और करके एक तरह से उन्होंने माफी मांग ली। अब ये जो मैडम है Preeti Giri, इनका फोटो तो आप देख ही रहे हैं, इनके पति हैं अभिमन्यु गिरी, इसमें भी दिखा दूं, ऐसे आपको दिखेगा। इनके पति जो है अभिमन्यु गिरी, उन्होंने जिम्मेदार अभिमन्यु गिरी का twitter हैंडल बना रखा है, नाम ऊपर मोदी जी का फोटो है, नीचे जो परिचय लिखा हुआ, मिशन स्प्रिट सर्वत्र संभाव नहीं, सर्व, सर्वत्र सर्वोत्तम शिक्षा, Dubai based businessman with swadeshi blood, swadeshi blood full of देशभक्ति एंड देवभक्ति फॉर our Mathrubhumi plus कर्मभूमि, ये उन्होंने twitter पर लिखा। ये इनकी पहचान है और साथ में मोदी जी के साथ फोटो है। अब जो जानकारी है कि इन दोनों को शायद वहां से इनके खिलाफ कार्रवाई की मांग हुई है, क्या हुआ है अपडेट नहीं है, लेकिन इन्होंने twitter पे अपना अकाउंट डिलीट कर दिया है या डीएक्टिवेट है। चार पांच दिन पहले जब ये सोलह पंद्रह तारीख को जब पहली बार ये सब चीज बवाल हुआ था, बहुत सारे लोगों ने इनकी लानत मलामत की थी। एक ये हो गई।
दूसरे एक बहुत चर्चित और कुख्यात हो गए हैं वहां भारतीय हमारे। इन सब के लिए भारत सरकार क्या कहेगी और क्या बोलेगी? अगर Mukhtar Abbas Naqvi कहते हैं कि वो मुसलमानों के दुश्मन हैं जो ऐसी बात कर रहे हैं, तो ये कौन लोग हैं और ये किनके समर्थक, किनके भक्त हैं? एक सौरभ उपाध्याय है, कल के वीडियो में भी थोड़ा बताया था, फिर से बता दूं क्योंकि ये बात जानी चाहिए कि इन लोगों की हरकतों की वजह से भारत सरकार कितनी बेइज्जती हो रही है या भारत सरकार की फजीहत हो रही है, सफाई देनी पड़ रही है बार बार आकर खुद प्रधानमंत्री को। और उससे बड़ी बात, भारतीयों की छवि खराब हो रही है। चौंतीस लाख भारतीय UAE में रहते हैं और उसमें ज्यादातर हिंदू हैं और वो ऊंचे पदों पर हैं। उन सबको आप सस्पिशियस बनाते हैं अगर वहां एक ऐसा निगेटिव माहौल होता है। और उसके बाद भारत में बैठे ट्रोल ब्रिगेड, आपको बहुत दिलचस्प एक, एक बात और बता दूं, यहां बैठे लोग जैसे हम लोगों को ट्रोल करते हैं, जो भी इनकी बात से असहमत होते हैं, थोड़ा सेकुलरिज्म की बात करते हैं, वैसे हजारों सैकड़ों लोग वहां भी ट्रोल कर रहे हैं सबको। मैंने रात भर यही देखा है, कोई भी Arab आदमी, शेख या कोई ऐसी महिला वहां अगर भारत में अगर इस्लाम को लेकर या Muslim को लेकर ऐसे लोग कुछ लिख रहे हैं या इन्होंने लिखा, उसको ये लोग जाकर हिंदी में ट्रोल कर रहे हैं। टिपिकल, वो बहुत सारे अरबी जो शायद इंग्लिश भी नहीं जानते होंगे या कुछ जानते भी होंगे, उनकी टाइमलाइन में चालीस लोग हिंदी में पिले पड़े हैं और वो सब यूपी बिहार कहां कहां से दो रुपए दस रुपए वाले ट्रोल हैं और तरह तरह के लोग हैं, कुछ पढ़े लिखे ट्रोल भी हैं। तो आप सोचिए कि यहां से जाकर वहां भी फायरिंग कर रहे हैं, यहां से सरहद पार UAE जाकर। खैर, सौरभ उपाध्याय की बात, तो सौरभ उपाध्याय साहब एक कंपनी में वहां उन्होंने जो प्रोफाइल लिखा है उस प्रोफाइल पर है CEO at Rockwell events and sales promotion lives in Dubai. Saurabh Upadhyay साहब भी लगातार ऐसे ट्वीट करते रहे जो एक तरह से मुस्लिमों और इस्लाम, Muslim और इस्लाम के खिलाफ इस हद तक है कि किसी भी Muslim को बुरा लग सकता है। और रेडिकल टेररिज्म और न जाने क्या क्या सौरभ ने कहा, वो सब आपको स्क्रीन पर दिखेगा, चूंकि मैंने ये पहले भी मैंने आपको बताया है कि ये रेडिकल टेररिस्ट हैं। और उसके बाद उन्होंने भी वही कहा कि इन सब का सामाजिक आर्थिक बहिष्कार होना चाहिए और इस तरह की टिप्पणी सौरभ ने भी की। यहां तक कि एक बार कुछ ऐसी बात भी थी जिससे जेनोसाइड जैसी बात आ रही है इशारों में। ये सारे ट्वीट आप उनको देख रहे हैं जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा। सौरभ उपाध्याय को भी वहां की एक शारजा में रहने वाली, वहां की रसूखदार फैमिली की लेडी हैं, कल भी उनके बारे में बताया था, उनका twitter हैंडल है Princess Hend Al Qassimi, Princess Qassimi. Princess Qassimi ने सौरभ उपाध्याय के मुद्दे को इशू बनाया और बार बार सौरभ उपाध्याय को डिफेंसिव होने को मजबूर किया कि आप जो ये कर रहे हो, ये रॉयल परिवार किसी भी सूरत में इसको सहन नहीं करेगा, और उसके बाद सौरभ उपाध्याय ने दूसरी मुहिम शुरू कर दी जब कि Dubai में लोगों की नौकरी जा रही है, Dubai बनाने में हमारी भूमिका है, हालांकि इस पे कल भी थोड़ा बताया, लेकिन फिर उसने लिखा कि आप यहां नौकरी करने आते हैं, अपने अपनी रोजी रोटी कमाने आते हैं, आप यहां रहकर हमारी जमीन पर रहकर हमारे मजहब को और हमारे मुल्क से घृणा नहीं कर सकते या ऐसी बातें नहीं कर सकते। ये भी ट्वीट से जो आप देखेंगे इससे आपको अंदाजा होगा। और उसके बाद सौरभ उपाध्याय साहब ने भी अपना twitter अकाउंट डिलीट कर दिया, कहां है पता नहीं, लेकिन साफ साफ प्रिंसेस प्रिंसेस कसीमी ने लिखा कि आपको बख्शा नहीं जाएगा, आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। उसके बाद बहुत सारे लोग जो Arab मुल्क के थे वो भी उनके खिलाफ, सौरभ के खिलाफ लिखते रहे। अब सौरभ साहब भी किन के समर्थक हैं कहने की जरूरत नहीं है, और उनके ट्वीट अगर देखें, मैंने बहुत सारे ट्वीट इधर उधर से मुझे मिले, हर ट्वीट में उनकी नफरत की बानगी दिखती है। फिर मैं कह रहा हूं Tablighi Jamaat के हजार, दो हजार, तीन हजार लोग कसूरवार हैं, उसकी आड़ में अगर Dubai में बैठकर, शारजाह में बैठकर अगर अब मुसलमानों के खिलाफ ऐसी बात कर रहे हैं और जिनोसाइड की बात कर रहे हैं, शूट करने की बात कर रहे हैं, गोली मारने की बात कर रहे हैं, बहिष्कार करने की बात कर रहे हैं, तो आपसे भी सवाल पूछा जा रहा है कि भाई आप तो यहां रहकर Dubai में पैसे कमा रहे हो और आप यहां ही रहकर जो Muslim रूलर हैं जिस कंट्री के, वहीं रहकर ऐसी बात कर रहे हो। तो एक सौरभ उपाध्याय और तीसरे Tejashwi Surya. Tejashwi Surya की कहानी तो आप सब लोग जान चुके हैं, जिस पर नाराजगी हुई और वो बड़ी हुई चूंकि वो सत्ताधारी दल के हैं, सांसद हैं। और Tejashwi Surya को लेकर इतने ट्वीट्स हुए जिसमें लोगों की मांग लगातार होती रही प्रधानमंत्री मोदी से कि इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पार्टी से बाहर करें, इनको संसद से बाहर करें। हम सब जानते हैं कि ये सब होता नहीं इस देश में। साध्वी प्रज्ञा ने इतना कुछ कह दिया गांधी के बारे में, गांधी को आ, आ, के कातिल को देशभक्त और प्रेज किया, लेकिन क्या हुआ, प्रधानमंत्री ने कहा मन से माफ नहीं करूंगा, लेकिन माफी मिली, कुछ कार्रवाई तो हुई नहीं, तो कार्रवाई होती नहीं है, यहां भी नहीं होगी। लेकिन रिश्ते खराब या एक तल्ख रिश्ते या नाराजगी की चीजें ये सब जगह से आई और हजारों ट्वीट हुए। और इस ट्वीट से यह हुआ कि कुछ भारतीयों से मेरी बात हो रही थी सुबह Dubai में, कल रात भी मैंने बात की, जो हिंदू हैं और अच्छी कंपनी में काम करते हैं, उनका कहना है कि हम लोगों को लेकर लोगों में आक्रोश हो रहा है। जैसे आप यहां अगर मुसलमानों के खिलाफ मुहिम चलाते हैं मीडिया में, चैनल में, social media में, Tablighi Jamaat के बहाने, और फल सब्जी वाला अगर वहां कहीं बहिष्कार का शिकार होता है और फंसता है, मुसीबत में होता है, वैसे वहां भी लोगों में नाराजगी है। और वो नाराजगी अगर वहां होगी जहां काम कर रहे हैं, आपके चौंतीस लाख लोग यहां से गए हुए वहां UAE में सिर्फ काम कर रहे हैं, सऊदी Arab, बहरीन और बाकी कुवैत, कतर की बात छोड़िए, लाखों लोग वहां भी हैं और उसमें बहुत बड़ी तादाद, बार बार कह रहा हूं, हिंदू हैं, Dubai खास तौर से, और अरबपति हिंदू हैं वहां। तो वहां अगर सस्पिशियस होते हैं और उनको मुश्किल होती है, उनके साथ तो ऐसा नजरिया होता है, तो आप जरा सोचिएगा क्या फर्क पड़ता है। और ये कोई भी मुल्क में अगर इस तरह से वहीं रहकर वहां की सरजमी, वहां की कौम, वहां के धर्म को लेकर ऐसे बोला जाएगा तो ये नाराजगी होगी, ये नाराजगी हो रही है। और उसके बाद पीएम ने सफाई दी, कहें जवाब दिया, उसके बाद फिर आज Mukhtar Abbas Naqvi साहब ने कहा। तो मेरा सवाल Mukhtar Abbas Naqvi साहब से ही है। प्रधानमंत्री तो किसी सवाल का दबाव जवाब देंगे नहीं, नकवी साहब भी नहीं देंगे। लेकिन चूंकि नकवी साहब का बयान है कि आप अगर कह रहे हैं नकवी साहब, Mukhtar Abbas Naqvi साहब, कि जो लोग इस तरह की बात करते हैं वो मुसलमानों के दुश्मन हैं, तो आपसे ही सवाल है कि फिर ये कौन लोग हैं? परिचय तो मैंने बता दिया कि ये कौन लोग हैं। तो ऐसे लोगों के खिलाफ क्या कोई सरकार, अपनी सरकार, भारत सरकार क्या कोई कार्रवाई करेगी? आप ये सिर्फ कह के नहीं बच, बच सकते कि भारत मुसलमानों के लिए जन्नत है, जो लोग इस माहौल को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते। ये कोशिश कौन लोग कर रहे हैं? आप जानते हैं कौन लोग कर रहे हैं। वो सारी ट्रोल आर्मी आप जानते हैं, उसमें मुंबई के लोग हैं जो अभी पालघर के बहाने भी हुआ। लेकिन क्या किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई होती है? किसी के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो रहा है? किसी के खिलाफ हेट्रेड फैलाने की फाइल खुलती है? नहीं। और उसका खामियाजा जो मैंने कहा कि वो वहां रहने वाले दूसरे लोग भुगतेंगे। अब जरा UAE और भारत के रिश्तों को समझिए, ये बहुत अहम है, क्योंकि भारत के रिश्ते हाल के वर्षों में, इसमें श्रेय देना पड़ेगा, क्रेडिट देना पड़ेगा प्रधानमंत्री मोदी को कि UAE से, Muslim देशों से, सऊदी Arab से भारत के रिश्ते बेहतर हुए। और प्रधानमंत्री मोदी 2015 में पहली बार गए थे जब वहां अबू धाबी में मंदिर के लिए जमीन की बात हुई थी, और उसके बाद फिर प्रधानमंत्री मोदी 2018 में उन्होंने मंदिर के शिलान्यास में हिस्सा लिया, और वो भव्य मंदिर वहां बन चुका है या बनने के फाइनल स्टेज में है, उसके बारे में बहुत जानकारी नहीं है, लेकिन उस मंदिर की तस्वीरें मैंने देखी थी स्वामीनारायण संप्रदाय की। और उस मंदिर के लिए वहां जो अबू धाबी सरकार ने वहां उस मंदिर के लिए बीस हजार वर्ग मीटर की जमीन दी है। ये जमीन देने का ऐलान भी उसी समय किया जब पीएम 2015 में गए थे। इसके अलावा अगर आप भारत और UAE के ट्रेड की बात करेंगे, जो कहा है इस प्रिंसेस ने भी अपने ट्वीट में बार बार कहा है कि हमारा भारत से बहुत अच्छा रिश्ता है। भारत और UAE की ट्रेड की हालत यह है कि अगर बायलैटरल ट्रेड की बात करेंगे तो चीन और अमेरिका के साथ तीसरे नंबर पर UAE है। 60 बिलियन डॉलर का ट्रेड 2018-19 में हुआ, तब के राजदूत नवदीप सिंह सूरी के हवाले से खबर मैं किसी वेबसाइट पर देख रहा था। और हम जानते हैं कि UAE से हमारे रिश्ते बहुत प्रगाढ़ और सुधरे हैं। उसकी तस्वीरें प्रधानमंत्री मोदी के साथ शेख फैमिली की तस्वीरें, सऊदी प्रिंस की तस्वीरें, सऊदी किंग की तस्वीरें और रॉयल फैमिली की तस्वीरें इस बात की गवाह दे, सबूत देती है। और यह सबूत इस बात का है कि मोदी ने कोशिश करके Muslim देशों से ऐसे रिश्ते बनाए कि जो ओआईसी है, जहां पचास पचपन साल से भारत की कोई एंट्री नहीं थी, वहाँ भारत को बुलावा आया। ओआईसी के मंच पर बुलावे से नाराज पाकिस्तान ने पैतरा दिखाया। उसके बाद भी ओआईसी ने हमारा भारत सरकार का निमंत्रण कैंसिल नहीं किया और उसके बाद जो उस समय विदेश मंत्री थी सुषमा स्वराज, वो गई और वहाँ उन्होंने ओआईसी के मंच से भाषण दिया। जबकि इसकी पुरानी कहानी कुछ और है कि इंदिरा गांधी के समय जब ओआईसी उस समय बना था, तब ओआईसी में पहली बार बहुत जोर लगाकर कोशिश करके भारत सरकार को न्योता मिला। फखरुद्दीन अहमद अली वहाँ प्रतिनिधि के तौर पर जा रहे थे, लेकिन वहीं पाकिस्तान के विरोध के बाद उनको बीच रास्ते से लौटना पड़ा था और वो उस में हिस्सा नहीं ले पाए थे। तो ये 69 की बात है, मोरक्को में, माफ करें, ये बात होगी भारत पाकिस्तान की लड़ाई के बाद। 69 में इसकी स्थापना, या 69 की ही बात है, 69 में स्थापना हुई थी मोरक्को में। हाँ, शायद उसी समय की बात है। मोरक्को में भारत के राजदूत गुरुबचन सिंह ने किसी ढंग से ये अरेंज किया था न्योता, लेकिन स्थापना के पहले सम्मेलन में कि भारत को बुलाया जाए, इंदिरा गांधी ने भेजा अपने कैबिनेट मिनिस्टर फखरुद्दीन अली अहमद को, जो बाद में भारत के प्रेसिडेंट बने, लेकिन उन्हें लौटा दिया गया। तो 69 से जो सिलसिला टूटा हुआ था वो सिलसिला प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल में जुड़ा, इस ऐसे जुड़ा कि पाकिस्तान के की मुखालफत के बाद भी भारत को बुलाया गया और पाकिस्तान बुरी तरह से नाराज हुआ। इसका मतलब जो मिडिल ईस्ट के देश हैं, Arab देश हैं, उन्होंने भारत को की तरफ दोस्ती का सकारात्मक हाथ बढ़ाया है पहले की तुलना में ज्यादा। अब उस मुल्क के लोग लगातार नाराज हैं क्योंकि वहाँ बैठ के हमारे भारतीय, हमारे हिंदू भाई, हमारे भारतीय लोग इस तरह की बातें, इस तरह का प्रोपेगेंडा islam के खिलाफ, Muslim के खिलाफ, शूट कर दो, गोली मार दो, इन 1400 साल से जाहिलों की जमात है, न जाने क्या क्या, वो सब आप twitter में देखेंगे, आपको पता चल जाएगा। अब सवाल उठता है कि इसका खामियाजा कौन भुगता, भुगतेगा? ये रिश्ते किसके खराब हो रहे हैं? सरकार के? छवि किसकी खराब हो रही है? भारतीय की। खामियाजा कौन भुगतेगा? वहाँ नौकरी करने वाला। आठ दस लोगों की नौकरियाँ बीते एक माह में गई है, लेकिन वो जिनकी गई है वो वो लोग हैं जिन्होंने इसी तरह के पोस्ट लिखे थे वहाँ। लेकिन दूसरे लोग भी शक के घेरे में आते हैं, सस्पिशियस होते हैं, या जैसे आप यहाँ पर सस्पिशियस मानते हैं, संदिग्ध मानते हैं, या उनके प्रति नजरिया आप नकारात्मक रखते हैं, वैसे ही वहाँ भी अगर होने लगे तो क्या होगा? ये मैं कल के वीडियो में भी बोला था, फिर बोल रहा हूँ कि ये बहुत चिंता की बात है। और प्रधानमंत्री मोदी और मोदी कैबिनेट के अहम सदस्य अमित शाह, इनको इस पर ध्यान देना चाहिए कि जो ट्रोल आर्मी है, ट्रोल ब्रिगेड है, और ये भक्त संप्रदाय है जो बिना सोचे समझे लगातार twitter और social media पर मुसलमानों के खिलाफ ऐसी नफरत भरी, जहर भरी बातें लिखते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयां होनी शुरू हुआ ना, जैसे मुंबई पुलिस ने चेतावनी दी, ये चेतावनी दीजिए, वो चाहे कोई भी आदमी हो, इसमें बहुत वेरीफाइड अकाउंट के लोग हैं, twitter के ब्लू टिक वाले। अगर और मैं एक और दिलचस्प चीज बताऊं, जब मैंने twitter पर रिसर्च करना शुरू किया ये कौन लोग हैं क्या हैं, तो मुझे लगा दिखा कि वहां बहुत सारे ऐसे जो Arab देशों के जो शेख हैं, जिन्होंने टिपिकल अरबी वेशभूषा में हैं, वो भी कुछ अगर लिख रहे हैं कि भारत में गलत हो रहा है, प्रधानमंत्री मोदी को टैग कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं पीएम से कि Tejashwi Surya के खिलाफ कार्रवाई करिए या भारत में जो हो रहा है गलत है। यहां तक कुछ लोग लिख दे रहे हैं कि अगर भारत में ऐसे होगा तो हम भी यहां से हिंदू को डिपार्चर कर देंगे, हिंदुओं को हम हिंदू मिलिटेंट लिखने लगे, हम यहां से भेज देंगे। तो एक तो भारत की छवि खराब हो रही है, आक्रामकता आ रही है, लेकिन दिलचस्प चीज जो मैंने पहले भी बताया, उनको जाकर यहां से लोग ट्रोल कर रहे हैं। कोई बैठा होगा गोरखपुर में, कोई पटना में, कोई मुंबई में, कोई दिल्ली में, कोई IT cell के किसी दफ्तर में, वो ट्रोल कर रहे हैं लगातार, उनको गालियां दे रहे हैं, मां बहन की फोटो डाल रहे हैं, पता नहीं क्या क्या डाल रहे हैं। जिसको आप लिख रहे हो वो वहां बैठा है, उसको यहां से आप फायरिंग कर रहे हो लगातार, इसके भी असर कोई अच्छे सकारात्मक होने नहीं है। और उसके बाद twitter पर आज एक नया ट्रेंड जिसका जिक्र मैंने किया, हिंदू फोबिया, एक काउंटर जिक्र आया हिंदू फोबिया। इसमें कोई शक नहीं है कि Muslim देशों में भारत की तरह लोकतंत्र नहीं है, लोकतांत्रिक सरकारें नहीं है, रॉयल फैमिली बहुत जगह है, मल्टी मिलियनर बिलियनर फैमिली है, लेकिन लोकतांत्रिक नहीं है, सख्त कानून है, छोटी छोटी बातों पर सख्त सजा है, हाथ काट देने से लेकर गर्दन काट देने तक। उस मुल्क में जो भी उनके उनकी व्यवस्था है, कहीं शरीयत के हिसाब से चले, जैसे भी चले, अलग अलग मुल्क का अलग अलग रिवाज है, अलग अलग सल्तनत और मुल्कों का अपना वहां कानून व्यवस्था का सिस्टम है, लेकिन वो उनका हेडेक है। लेकिन आज क्या हो रहा है, सारे लोग वहां Arab मुल्कों के जो जो वहां के इन्फ्लुएंसर हैं, उनको ये सब चीजें लिख के उनके twitter पर प्रोवोक कर रहे हैं। मुझे लगता है ये भी बात सही नहीं है, इसकी जरूरत नहीं है। और जब तक हम इन सब चीजों को नियंत्रित नहीं करें, हिंदूफोबिया इन Arab, बयालीस हजार ट्वीट हो चुका है हिंदूफोबिया इन Arab, और दस लाख ट्वीट हो चुका था Islamophobia in India, Islamophobia in India. तो आ, मैं सिर्फ अपील आखिर में, चूंकि वीडियो ये लंबा हो रहा है, तो मैं आखिर में प्रधानमंत्री मोदी से अपील करूंगा, अमित शाह से अपील करूंगा कि बहुत कोशिश हुई कि Arab देशों से हमारे रिश्ते अच्छे बने, अच्छे हैं, अच्छी बात है। इतना विशाल मंदिर अबू धाबी में बन गया, अच्छी बात है। बीस हजार स्क्वायर फीट जमीन दी अबू धाबी सरकार ने, प्रधानमंत्री मोदी ने शिलान्यास किया, सब कुछ है, अच्छे रिश्ते हैं। मैं गया हूं Dubai, अबू धाबी, बहुत प्यार से लोग मिलते हैं, कभी लगता ही नहीं कि हम किसी सो कॉल्ड Muslim मुल्क में आए। मैं अबू धाबी भी गया, Dubai भी गया, बहुत मोहब्बत करते हैं।
आज भी कल रात से आज तक मैं दस बारह लोगों से बात की। फिर क्यों ऐसे नफरत के बीज बो रहे हो आप? क्यों उनको ह्यूमिलिएट कर रहे हो? क्यों उनके धर्म को लेकर उनको जलील कर रहे हो? क्यों बोल रहे हो कि इनको गोली मार देनी चाहिए? क्यों बोल रहे हो चौदह सौ साल से जाहिल है? क्यों बोल रहे हो इनका बहिष्कार करो? ये सब जब बोलोगे तो उसका खामियाजा कौन भुगतेगा, जरा सोचिएगा। आप ही के भाई बंधु होंगे जो वहां नौकरी कर रहे हैं, और जो नौकरी कर रहे हैं उसमें बहुत सारे लोग, दस बीस फीसदी लोग अच्छी स्थिति में होंगे, अच्छी पोजीशन पे होंगे, लेकिन बहुत बड़ी आबादी है जो कारपेंटर है, जो पेंटर है, ड्राइवर है, क्लीनर है, या किसी आ, किस होटल में काम करता है, अलग टैक्सी चलाता है, दुनिया भर के तरह के धंधों में मजदूर हैं बहुत सारे, वो हर तरह के काम करने वाले लोग हैं, और उन लोगों को आप सस्पिशियस बनाते हो। कहीं किसी को नौकरी जा सकती है या उनके भीतर भी जहर बढ़ेगा, यहां से वो देखेंगे वही चीज लिखेंगे, उनको लगेगा वाकई तबलीगी तो यहां कोरोना वायरस लेके घूम रहा है, ये जिहाद है। हाँ, इन्होंने बायो जिहाद भी लिखा था, जो प्रीति गांधी, Preeti Giri है, बायो जिहाद है। तो ये फिर नफरत उनके भीतर भी बैठेगी। उन, उन्होंने कुछ लिखा, उनकी नौकरियां जाएगी। कुछ लोगों का जिक्र मैं आपको कर चुका हूं जिनकी नौकरियां जा चुकी। तो मुझे लगता है आप सबसे अपील है कि ऐसी चीजें न हो, और देश में तो जो आप कर रहे हैं वो हमारे किसी के कहने से थमने वाले हैं नहीं। जब प्रधानमंत्री मोदी की अपील का असर नहीं होता है तो मेरे इस वीडियो और कहने से क्या होगा। लेकिन अपने लोगों का ख्याल करिए, छोड़िए बाकी का, अपने लोगों का ख्याल करिए कि ऐसा वहां जो लोग हमारे लोग हैं उनको ऐसा झेलना ना पड़े। बस ये बात यहीं खत्म करता हूं। और तीन लोगों के बारे में आपको मैंने बता दिया, और ये भी बता दूं कि ऐसे अबू धाबी और UAE में बहुत सख्त कानून है। भारत में बच सकते हैं आप, कुछ भी हेट्रेड फैलाकर, कुछ भी वीडियो डालकर बच सकते हैं। बहुत रेयर ऑफ the rarest में मुकदमा होता है। और हिंदू कट्टरपंथ के लोगों पर तो नहीं होता है, क्योंकि उनके संरक्षक बहुत सारे सांसद, विधायक, मंत्री हैं। जब मंत्री खुद ही मॉब लिंचिंग करने वालों को लड्डू खिलाकर माला पहना देता है, जेल में मिलने चला जाता है, तालियां बजाता है उनके नाम पर, उनकी इतनी उनका जो भी सेवा उनकी होती है, तो आप सोच सकते हैं। लेकिन वहां बहुत सख्त कानून है। और कल भी मैंने बताया था 2015 से जो कानून बना है डिस्क्रिमिनेशन पर, वो बहुत सख्त है। उस कानून के तहत इन सब पर अगर मामला दर्ज होगा तो बहुत सख्त सजा मिलेगी। वहां ऐसे मामलों में टॉलरेंस बिल्कुल नहीं है, किसी भी मामले में नहीं है। मैंने पहले ही कह दिया कि लोकतांत्रिक तरीका, जैसे अपने देश में कुछ भी बोलकर निकल सकते हैं, किसी के बारे में कुछ भी बोल सकते हैं। हो सकता है इस वीडियो को पोस्ट करूं, मुझे 500 गालियां twitter पर और यूट्यूब पर मिलेगी, मेरे खिलाफ पोस्ट हो सकता है। लेकिन वहां इसको लेकर अगर शिकायत होती है और शिकायतकर्ता सही जगह पर पहुंच जाता है तो दिक्कत होती है और उनके लिए मुश्किल होती है, उनकी नौकरी जा सकती है, उनका वीजा कैंसिल हो सकता है और उसके बाद कभी वो UAE में आ, आ, हो सकता है नौकरी के लिए दाखिल ना हो सके, ऐसे इंतजाम भी हो सकते हैं। और क्रिमिनल प्रोसीडिंग हो गई तब क्या होगा इसके बारे में आप सोच सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं। मैं इस बात को यहीं खत्म करते हुए कि अभी भी वक्त है, भारत की छवि को खराब होने से बचा लीजिए। और ऐसा नहीं है कि कट्टरपन Muslim में नहीं है, बहुत सारे Muslim भी इसी तरह की कट्टरपंथी बात करते हैं। Muslim मुल्कों के कट्टरपंथी कट्टरपंथ की मिसालें यूट्यूब पर भरी पड़ी हैं। कहा ना, हाथ काटने से लेकर सिर कलम करने से लेकर न जाने क्या आईएसआई आईएसआईएस का हमने देखा, लेकिन वो जहां है है उसको हम क्यों अडॉप्ट करें उस कट्टरपन को कहीं। तो अपनी बात करनी चाहिए और काउंटर ये नहीं हो सकता कि वहां ये है तो इसलिए हमारे ये हम कर रहे हैं तो क्या गलत है। मैं भी जो कुछ बोलता हूं बीस मिसालें दूसरे की ले आते हैं। अगर मैं कहता हूं फला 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 गलत है तो काउंटर दूसरी तरफ से आता है, अरे आपके पास जो गलत है उसकी बात करिए। अगर हमारे पास हेट्रेड फैलाने वाले लोग हैं तो हम उसकी बात करें। हम उसका बचाव करने के लिए हम अकबरुद्दीन ओवैसी को हर समय क्यों ले आएंगे? अकबरुद्दीन ओवैसी भी गलत है, लेकिन राजा सिंह से लेकर गिरिराज सिंह से लेकर और साक्षी महाराज से लेकर साध्वी प्रज्ञा तक आपके पास भी है। चलिए नमस्कार, इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे। और आप लोग सब्सक्राइब करें, इस वीडियो का प्रचार प्रसार करें और अपने दोस्तों को बताएं ताकि थोड़ी बात दूर तक जाए और फिर मुलाकात होती रहेगी। फिर से एक बार नमस्कार।